नमस्कार, vision आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की खास खबरों के बारे में। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। इसरो ने गगनयान मिशन का पहला फ्लाइट टेस्ट व्हीकल एबॉर्ट मिशन वन यानी TV-D1 सफलतापूर्वक पूरा किया। वित्त मंत्री के मुताबिक सरकार सार्वजनिक ऋण का भार कम करने के उपायों पर विचार कर रही है। यूरोपियन यूनियन टैक्स ऑब्जर्वेटरी ने ग्लोबल टैक्स इवेजन रिपोर्ट 2024 जारी की। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने रोगाणुरोधी प्रतिरोध से निपटने के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण दिशा-निर्देश जारी किए। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ने परामर्श पत्र जारी कर मेटावर्स से संबंधित चुनौतियों को रेखांकित किया। दक्षिण चीन सागर में जहाजों की टक्कर के लिए चीन और फिलीपींस ने एक दूसरे पर आरोप लगाए। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। इसरो ने गगनयान मिशन का पहला फ्लाइट टेस्ट व्हीकल अबॉर्ट मिशन वन यानी TV-D1 सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। औपचारिक तौर पर इसे in flight abort demonstration of crew escape system यानी CES कहा जाता है। TV-D1 एक तरल प्रणोदन वाला एकल चरण युक्त परीक्षण यान है। ये संशोधित विकास इंजन का उपयोग करता है। पेलोड्स में आगे के हिस्से में क्रू मॉड्यूल और क्रू एस्केप सिस्टम लगे हुए हैं। क्रू मॉड्यूल चालक दल के लिए गगनयान मिशन के दौरान अंतरिक्ष में पृथ्वी जैसे वातावरण के साथ रहने योग्य स्थान है। इस परीक्षण का मुख्य उद्देश्य आपातकालीन स्थिति में क्रू मॉड्यूल को सुरक्षित स्थान पर ले जाने की CES की क्षमताओं की जांच करना था। ये परीक्षण इसलिए किया गया है कि अगर गगनयान मिशन विफल होता है तो उस मिशन में गए सभी अंतरिक्ष यात्रियों को सुरक्षित पृथ्वी पर लाया जा सके। इस परीक्षण में आरोहण प्रक्षेप पथ यानी एसेंट ट्रेजेक्टरी के दौरान विफलता की स्थिति का अनुकरण किया गया है। गगनयान मिशन के दौरान आरोहण प्रक्षेप पथ अनुमानित है। जब एक विफलता वाला संकेत प्रेषित हुआ तो क्रू मॉड्यूल के साथ साथ CES को भी टेस्ट व्हीकल से अलग कर दिया गया। इसके बाद क्रू मॉड्यूल CES से अलग हुआ और इसके बाद वो पैराशूट के सहारे समुद्र में उतर गया। अब इसरो एक रोबोट व्योम मित्र के साथ एक परीक्षण उड़ान आयोजित करेगा। गगनयान भारत का पहला मानव युक्त अंतरिक्ष उड़ान मिशन है। इसका उद्देश्य तीन सदस्यों के एक दल को तीन दिनों के लिए 400 किलोमीटर की निम्न भूकक्षा यानी लियो में ले जाना है। अभी तक केवल संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और चीन ही बाह्य अंतरिक्ष में मानव मिशन भेजने में सफल रहे हैं। यदि भारत इस मिशन में सफल हो जाता है तो वो ऐसा करने वाला चौथा देश बन जाएगा। गगनयान फ्लाइट टेस्ट व्हीकल अबॉर्ट मिशन वन यानी TV-D1 में क्रू एस्केप सिस्टम यानी CES 15.5 मीटर का है। इसके अलावा क्रू मॉड्यूल और टेस्ट व्हीकल 19.5 मीटर का है।
वित्त मंत्री के मुताबिक सरकार सार्वजनिक ऋण का भार कम करने के उपायों पर विचार कर रही है। सार्वजनिक ऋण यानी पब्लिक डेट भारत सरकार की वे समस्त देनदारियाँ हैं जिनका भुगतान भारत की संचित निधि से किया जाता है। सार्वजनिक ऋण को आंतरिक और बाह्य ऋण में वर्गीकृत किया गया है। 2021 में सकल घरेलू उत्पाद की तुलना में सार्वजनिक ऋण चौरासी प्रतिशत था। इसमें राज्यों द्वारा लिए गए सभी ऋण भी शामिल हैं। राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन पर एनके सिंह समिति ने केंद्र और राज्य सरकारों के लिए कुल ऋण जीडीपी अनुपात 60 प्रतिशत तक सीमित रखने की सिफारिश की थी। इसमें केंद्र सरकार के लिए 40 प्रतिशत का ऋण जीडीपी अनुपात और राज्यों के लिए 20 प्रतिशत का ऋण जीडीपी अनुपात निर्धारित किया गया था। उच्च सार्वजनिक ऋण के कई कारण हैं, जैसे कि वैश्विक कोविड महामारी के दौरान सरकार ने अर्थव्यवस्था की रिकवरी के लिए कई तरह के राजकोषीय प्रोत्साहन दिए थे। इनमें अवसंरचना, कल्याण कार्यक्रम इत्यादि पर खर्च शामिल है। इससे ऋण पर ब्याज चुकाने की लागत में वृद्धि हुई। उच्च सार्वजनिक ऋण के कई प्रभाव होते हैं। उच्च सार्वजनिक ऋण की वजह से सरकार के राजकोषीय संसाधन कम हो जाते हैं। इस वजह से जलवायु परिवर्तन के प्रति अनुकूलन, ग्रीन ट्रांजिशन जैसी उभरती प्राथमिकताओं को पूरा करने के लिए संसाधन आवंटन सीमित हो जाता है। ब्याज में उच्च भुगतान सकल घरेलू उत्पाद का पाँच प्रतिशत है। ये आंकड़ा उभरते बाजारों और विकासशील देशों में औसत से लगभग दो गुना है। इससे क्राउडिंग आउट इफेक्ट उत्पन्न होने का खतरा रहता है, जिससे कि बढ़ती ब्याज दरों के साथ ही निजी निवेश के खर्च में कमी आती है। समिति ने कई मुख्य सुझाव भी दिए हैं। इसमें कहा गया है कि राजकोषीय समझदारी वाली नीतियाँ अपनानी चाहिए। राजस्व के अलावा भी स्रोतों पर विचार करना चाहिए। इनमें कर दरों में वृद्धि, गैर कर स्रोत पर ध्यान देना आदि शामिल है। इसके अलावा व्यक्तिगत आयकर के दायरे का विस्तार करने की जरूरत है। साथ ही सब्सिडी को तर्कसंगत बनाया जाना चाहिए। सार्वजनिक ऋण कम करने से संबंधित कई पहले हैं, जैसे कि राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 बनाया गया, सार्वजनिक ऋण प्रबंधन एजेंसी की स्थापना की गई और सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली अपनाई गई। और आइए बात करते हैं अगली खबर की। यूरोपियन यूनियन टैक्स ऑब्जर्वेटरी ने ग्लोबल टैक्स इवेजन रिपोर्ट 2024 जारी की है। कर चोरी एक गैर कानूनी गतिविधि है। इसके तहत कोई व्यक्ति या संस्था जानबूझकर वास्तविक कर देनदारी का भुगतान करने से बचता है या बचती है। 2022 में एक ट्रिलियन डॉलर के कर लाभ को टैक्स हेवन देशों में स्थानांतरित किया गया था। यह आधार शरण और लाभ साझाकरण जैसी नीतियों की प्रभावहीनता को दर्शाता है। विश्व के अरबपतियों पर बहुत कम व्यक्तिगत कर आरोपित हो रहा है। वास्तव में उन्हें अपनी कुल संपत्ति की तुलना में शून्य प्रतिशत से शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत के बीच ही कर देना पड़ता है। बैंक सूचनाओं का आदान प्रदान ऑटोमेटेड होने की वजह से ऑफशोर कर चोरी की मात्रा में गिरावट आई है। कर चोरी के कई कारण हैं, जैसे कि कर की उच्च दर होने के कारण लोग कर चुकाने से बचते हैं। कर चोरी के खिलाफ कम जुर्माना लगाया जाता है। कुछ देश कर की दरों को कम बनाए रखते हैं, जिससे उच्च कर की दर वाले देशों की कंपनियाँ अपने लाभ को कृत्रिम रूप से ऐसे देशों में स्थानांतरित करके कर की चोरी करती हैं। कर चोरी से निपटने के लिए वैश्विक स्तर पर सहयोग में कमी देखने को मिलती है। कर चोरी के और भी कई सामान्य तरीके हैं, जैसे कि अपनी आय को कम करके दिखाना, अपना धन देश के बाहर जमा करना, शेल कंपनियों का उपयोग करके अपने काले धन को वैध बनाना और वित्तीय विवरणों में हेराफेरी करना। रिपोर्ट में कई अहम सिफारिशें की गई हैं, जैसे कि न्यूनतम कॉरपोरेट कर की दर 25 प्रतिशत करनी चाहिए, साथ ही देशों के बीच कर की दर को कम रखने की प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने वाले कारणों को दूर करना चाहिए। अरबपतियों पर एक नया वैश्विक न्यूनतम कर लगाया जाना चाहिए और इस कर की दर उनकी संपत्ति का दो प्रतिशत के बराबर होना चाहिए। ग्लोबल एसेट रजिस्ट्री तैयार करने की दिशा में आगे बढ़ने की जरूरत है और ये सभी धन और संपत्तियों का अंतर्राष्ट्रीय रजिस्टर होगा। इसके अलावा ऐसे धनी लोगों पर अतिरिक्त कर लगाने के लिए एक तंत्र विकसित करना चाहिए जो किसी देश के लंबे समय से निवासी हों किंतु कर चुकाने से बचने के लिए कर की कम दर वाले देशों में जाने का विकल्प चुनते हैं। कर चोरी को रोकने के लिए भारत सरकार ने कई कदम उठाए हैं, जैसे आयकर अधिनियम 1961, तलाशी और जब्ती कानून को लागू किया गया है। विभिन्न देशों के साथ डबल टैक्स अवॉइडेंस एग्रीमेंट यानी DTAA, tax information exchange agreement जैसी संधियां की गई हैं। बेनामी लेन देन मुखबिर पुरस्कार योजना शुरू की गई है। कॉर्पोरेट टैक्स की दर को मौजूदा कंपनियों के लिए घटाकर 22 प्रतिशत और नई विनिर्माण फर्मों के लिए घटाकर 15 प्रतिशत कर दिया गया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने रोगाणुरोधी प्रतिरोध से निपटने के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी किए। WHO द्वारा जारी ये दिशा निर्देश देशों को AMR के संबंध में राष्ट्रीय कार्य योजनाएं बनाने, उन्हें लागू करने और उनकी निगरानी करने में मार्गदर्शन प्रदान करेंगे। इन दिशा निर्देशों में जन केंद्रित दृष्टिकोण को अपनाया गया है। इससे पहले AMR के तहत केवल जैविक प्रक्रिया जैसे दवा प्रतिरोध पर ही ध्यान दिया जाता था। ये दिशा निर्देश चार स्तंभों और दो मूलभूत चरणों पर आधारित हैं। ये चार स्तंभ हैं संक्रमण की रोकथाम, आवश्यक स्वास्थ्य सेवाओं की उपलब्धता, समय पर और सटीक निदान तथा उचित एवं गुणवत्तापूर्ण उपचार। इसके अलावा जो मूलभूत दो चरण हैं उनमें शामिल है प्रभावी गवर्नेंस, जागरूकता और शिक्षा का प्रसार करना, निगरानी और अनुसंधान के माध्यम से अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी एकत्र करना। अब जानते हैं कि AMR क्या होता है, यानी कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। जब कोई भी जीवाणु, वायरस, कवक और परजीवी समय के साथ अपने अंदर इस तरह के बदलाव कर लेते हैं कि उन पर रोगाणुरोधी दवाइयों का कोई असर नहीं होता है, तब इस स्थिति को AMR कहते हैं। इस स्थिति की वजह से संक्रमण फैलता जाता है और उसका इलाज करना कठिन हो जाता है। रोगाणुरोधी प्रतिरोध विकसित करने वाले सूक्ष्म जीवों को सुपर बग कहा जाता है। इसीलिए AMR को नियंत्रित करने में कई चुनौतियां हैं, जैसे कि प्रणालीगत चुनौतियों की बात करें तो प्रयोगशालाओं की सीमित संख्या और क्षमता, ओवर द काउंटर दवाओं की बिक्री के मामले में बेअसर विनियामक व्यवस्था और लोगों से जुड़ी चुनौतियां ये हैं कि लोग बिना चिकित्सक के परामर्श से अपना इलाज स्वयं करते हैं और आउट ऑफ पॉकेट खर्च यानी चिकित्सा पर अपनी जेब से खर्च बढ़ गया है। AMR की रोकथाम के संबंध में भारत और WHO ने कई पहलें की हैं, जैसे कि AMR की रोकथाम पर राष्ट्रीय कार्य योजना जारी की गई है। इसमें वन हेल्थ दृष्टिकोण को मुख्य रूप से शामिल किया गया है। AMR के मामले में गुणवत्तापूर्ण डेटा तैयार करने के लिए राज्य मेडिकल कॉलेजों की प्रयोगशालाओं का राष्ट्रीय AMR निगरानी नेटवर्क स्थापित किया गया है। विश्व स्वास्थ्य महासभा ने 2015 में AMR पर वैश्विक कार्य योजना शुरू की थी। अगली खबर दूरसंचार क्षेत्र से है। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ने परामर्श पत्र जारी करके मेटावर्स से संबंधित चुनौतियों को रेखांकित किया है। मेटावर्स एक थ्री सक्षम वर्चुअल रियलिटी स्पेस है। ये वास्तविक दुनिया के विकल्प या उसकी प्रतिकृति के रूप में डिजिटल अनुभव प्रदान करता है। ये लोगों को वास्तविक जीवन जैसा अनुभव ऑनलाइन प्राप्त करने में सक्षम बनाता है। मेटावर्स के बिल्डिंग ब्लॉक्स को मोटे तौर पर चार लेयर्स में डिवाइड किया गया है। यह है इंफ्रास्ट्रक्चर लेयर। इसमें वो तकनीक शामिल है जो हमारे उपकरणों को मेटावर्स तक पहुँच बनाने में सक्षम बनाती है, उन्हें नेटवर्क से जोड़ती है और कंटेंट को डिलीवर करती है। इसमें जो चार घटक हैं वो है उच्च बैंडविड्थ, कम विलंबता नेटवर्क, इसके अलावा वर्चुअलाइजेशन इंजन लेयर, ये कंप्यूटेशनल और प्रोग्रामिंग प्लेटफॉर्म प्रदान करती है। इसके घटक हैं अवतार, आभासी प्लेटफॉर्म, परिसंपत्तियाँ सृजन आदि। इसके तहत इंटरफेस और एक्सेस लेयर होता है। ये उपयोगकर्ताओं को मेटावर्स तक एक्सेस करने में सक्षम करता है। तीसरा घटक है अलग अलग हार्डवेयर जैसे मोबाइल फोन, स्मार्ट ग्लास और डिस्प्ले। ये सृजन, बिक्री, व्यापार, भंडारण इत्यादि के लिए उत्तरदायी है। और चौथा घटक है परिसंपत्ति बाजार और भुगतान नेटवर्क। हालाँकि मेटावर्स से उत्पन्न कई चुनौतियाँ हैं, जैसे कि मेटावर्स के उपयोग से डेटा उल्लंघनों और व्यक्तिगत डेटा के दुरुपयोग का खतरा बना रहेगा। इससे चेहरे के हाव भाव, स्वर की मंदता और तीव्रता और महत्वपूर्ण संकेतों की गहन ट्रैकिंग संभव होगी। इससे कंटेंट मॉडरेशन, साइबर सुरक्षा, कराधान, प्रतिस्पर्धा और गवर्नेंस आदि पर प्रभाव पड़ सकता है। ये लेन देन संबंधी जोखिम पैदा करने वाली आभासी मुद्राओं को बढ़ावा दे सकता है। परामर्श पत्र में कई प्रमुख सिफारिशें की गई हैं, जैसे कि नेटवर्क को सुरक्षित करना चाहिए, साथ ही खुले मानकों और अंतरचालनीयता के माध्यम से लोगों के बीच विश्वास पैदा करने के प्रयास किए जाने चाहिए। मेटावर्स में बौद्धिक संपदा अधिकारों को पंजीकृत करने के लिए तंत्र स्थापित करना चाहिए और सभी की मेटावर्स तक पहुँच सुनिश्चित की जानी चाहिए। दक्षिण चीन सागर में जहाजों की टक्कर के लिए चीन और फिलीपींस ने एक दूसरे पर आरोप लगाए हैं। जहाजों की टक्कर स्प्रेटली द्वीप समूह में सेकंड थॉमस शोल के पास हुई है। इस क्षेत्र में चीन नियमित रूप से अपने जहाज तैनात करता है। स्प्रेटली द्वीप प्रशांत महासागर के दक्षिण चीन सागर में प्रवाल भित्तियों, शोल और एटोल का एक बड़ा समूह है। दक्षिणी चीन सागर चीनी मुख्य भूमि के ठीक दक्षिण में स्थित है। इसकी सीमाएँ ब्रुनेई, चीन, इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, ताइवान और वियतनाम से लगती हैं। यानी लगभग सात देशों से इसकी सीमाएँ लगती हैं। सीमावर्ती राष्ट्र इस समुद्र में द्वीपों, चट्टानों और द्वीप समूह के विशाल विस्तार के माध्यम से ओवरलैपिंग राज्य क्षेत्रीय दावे करते हैं और इस क्षेत्र के विवाद के कई कारण हैं। एक तो है इसकी सामरिक स्थिति। ये एशिया को यूरोप और अफ्रीका से जोड़ने वाला एक प्रमुख व्यवसायिक मार्ग है। विश्व का लगभग इक्कीस प्रतिशत व्यापार इसी मार्ग से होता है। साथ ही यहाँ पर मौजूद प्राकृतिक संसाधन। दक्षिणी चीन सागर में लगभग 11 बिलियन बैरल तेल और 190 ट्रिलियन क्यूबिक फीट प्राकृतिक गैस के भंडार होने की संभावना है।
इसके अलावा विवाद का अन्य कारण है चीन की नाइन डैश लाइन। इसके माध्यम से चीन दक्षिण चीन सागर के लगभग 90 प्रतिशत भाग पर अपने अधिकारों का दावा करता रहा है। वर्ष 2013 में फिलीपींस ने समुद्री कानून पर संयुक्त राष्ट्र अभिसमय अंक्लोज के तहत स्थायी मध्यस्थता न्यायालय में चीन के खिलाफ मध्यस्थता वाद दायर किया था। स्थायी मध्यस्थता न्यायालय ने निर्णय दिया था कि दक्षिण चीन सागर में चीन के दावे अंक्लोज के साथ असंगत हैं, लेकिन चीन ने मध्यस्थता न्यायालय के एक पक्षीय फैसले को खारिज कर दिया। दक्षिण चीन सागर में भारत की रुचि ये है कि इस क्षेत्र के साथ भारत के व्यापारिक संबंध हैं। भारत पोत परिवहन की स्वतंत्रता का पक्षधर रहा है और भारत नियम द्वारा शासित क्षेत्रीय व्यवस्था का समर्थन करता रहा है। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। प्रोजेक्ट उद्भव, भारतीय सैन्य विरासत महोत्सव के उद्घाटन के अवसर पर प्रोजेक्ट उद्भव लॉन्च किया गया। प्रोजेक्ट उद्भव परियोजना की शुरुआत भारतीय सेना और एक think tank United Service Institution of India USI के सहयोग से की गई। इसका उद्देश्य सुरक्षा संबंधी मौजूदा चुनौतियों का समाधान करने के लिए समकालीन सैन्य पद्धतियों के साथ प्राचीन ज्ञान को समन्वित करना है। युद्ध से संबंधित प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपराओं में चाणक्य का अर्थशास्त्र और तिरुक्कुरल शामिल है। अर्थशास्त्र में रणनीतिक साझेदारी, कूटनीति और सॉफ्ट पावर की युक्तियाँ हैं, तो वहीं तिरुक्कुरल में युद्ध में नैतिक आचरण के बारे में बताया गया है। तिरुक्कुरल एक तमिल ग्रंथ है जिसकी रचना तिरुवल्लुवर ने की थी। कस्तूरी कॉटन भारत, हाल ही में कस्तूरी कॉटन भारत की वेबसाइट लॉन्च की गई। कस्तूरी कॉटन भारत भारतीय कपास का पहला ब्रांड और लोगो है। ये वस्त्र मंत्रालय, भारतीय कपास निगम, व्यापारिक निकायों और औद्योगिक समूहों की एक संयुक्त पहल है। इसका उद्देश्य भारत में मानकीकृत विशेषताओं के अनुरूप उगाई जाने वाली कपास के लिए उच्च मूल्य प्राप्ति सुनिश्चित करना है। ये भारतीय कपास को लेकर बनी वैश्विक धारणा और मूल्यांकन में सुधार करके निर्यात को बढ़ावा देगा। अगला टॉपिक है साइबर बीमा। एक हालिया रिपोर्ट में सुझाव दिया गया है कि सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों के लिए साइबर बीमा को अपनाना महत्वपूर्ण है। इसका कारण ये है कि वे साइबर हमलों के प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं। साइबर बीमा एक तरह का अनुबंध है। इसे एक संस्था ऑनलाइन व्यापार करने से जुड़े वित्तीय जोखिमों को कम करने के लिए खरीद सकती है। साइबर बीमा के कई लाभ हैं, जैसे कि व्यवसाय में मौजूद अवरोधों से निपटने के लिए कवरेज प्रदान करता है, आय में हुई हानि की भरपाई करता है। साइबर बीमा उन विशेषज्ञों तक पहुँच सुनिश्चित करता है जो साइबर घटनाओं के प्रभाव को प्रबंधित और कम कर सकते हैं, हानि के विरुद्ध वित्तीय सुरक्षा प्रदान करते हैं, कानूनी सहायता के लिए कवर प्रदान करते हैं। ये प्रबंधन को प्रतिष्ठा प्रदान करता है और व्यवसायों को उपभोक्ता का विश्वास जीतने में मदद करता है।
अगला टॉपिक है paint brush swift butterfly. Himachal Pradesh के चंबा ज़िले में पहली बार पेंट ब्रश स्विफ्ट बटरफ्लाई की तस्वीर लेकर उसकी मौजूदगी की पुष्टि की गई है। Paint brush swift butterfly Hesperiidae कुल की तितली है। इस प्रजाति की खोज पहली बार 1878 में की गई थी। इसे अक्सर पूर्वोत्तर, मध्य और दक्षिण भारत में देखा जाता है, जबकि उत्तराखंड में कभी कभार ही देखा जाता है। इसकी मुख्य विशेषता ये है कि इसके ऊपरी पंखों में दो अलग अलग धब्बे होते हैं। इस तितली के लार्वा के आहार बाँस की पत्तियों और कुछ प्रकार की घास है। डोगरा राजवंश। जम्मू कश्मीर के महाराजगंज में डोगरा काल के स्थापत्यों का जीर्णोद्धार किया जा रहा है। डोगरा हिंदू राजाओं ने 1846 से उन्नीस के बीच कश्मीर में डोगरा स्थापत्य शैली को संरक्षण प्रदान किया था। डोगरा साम्राज्य की स्थापना महाराजा गुलाब सिंह जमवाल ने जम्मू में की थी। 1846 में हुई अमृतसर की संधि के तहत अंग्रेज़ों ने कश्मीर गुलाब सिंह को दे दिया था। गुलाब सिंह ने लद्दाख और बाल्टिस्तान क्षेत्रों पर कब्जा करके उन्हें अपने साम्राज्य में मिला लिया था। अगला टॉपिक है पर्पल इकोनॉमी। इसे केयर इकोनॉमी भी कहा जाता है। ये अर्थव्यवस्थाओं के संचालन, समाज के कल्याण तथा जीवन निर्वाह में महिलाओं द्वारा किए जाने वाले देखभाल संबंधी कार्यों, उनके सशक्तिकरण और स्वायत्तता के महत्व को रेखांकित करती है। देखभाल संबंधी कार्य वैतनिक और अवैतनिक हो सकते हैं। अवैतनिक देखभाल और घरेलू कार्यों में पुरुषों की भागीदारी महिलाओं की तुलना में काफ़ी कम है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के मुताबिक पुरुष जीडीपी के शून्य दशमलव चार प्रतिशत के बराबर और महिलाएँ जीडीपी के तीन दशमलव एक प्रतिशत के बराबर मूल्य का अवैतनिक देखभाल कार्य करती हैं। प्रतिदीप्ति यानी फ्लोरेसेंस। प्रतिदीप्ति भौतिक रासायनिक ऊर्जा विनिमय की एक प्रक्रिया है। इसके अंतर्गत कोई अणु लघु तरंग दैर्ध्य वाले फोटोन्स का अवशोषण करता है। इसके बाद वो इसे दीर्घ तरंग दैर्ध्य वाले फोटोन्स के रूप में फिर से उत्सर्जित करता है। फूल, घटपर्णी, प्रवाल, शैवाल, कीड़े, स्क्विड, मकड़ी, स्टोमेटोपॉड, मछली, सरीसृप, तोते आदि सहित कई प्रजातियों में प्रतिदीप्ति को संचार का एक साधन माना जाता है। स्फुरदीप्ति भी प्रतिदीप्ति के समान ही होती है। दोनों में अंतर यह है कि स्फुरदीप्ति प्रकाश लंबी अवधि तक प्रकाश को फिर से उत्सर्जित करने में सक्षम है। अंधकार में चमकने वाले स्टिकर में स्फुरदीप्ति रसायन होता है। सीओटीपी, सिगरेट और अन्य तंबाकू उत्पाद फ़िल्म नियम। सरकार ने स्पष्ट किया है कि उसने सीओटीपी फ़िल्म नियमों को ओटीटी यानी ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म्स पर भी लागू कर दिया है। इस साल एक सितंबर से ओटीटी नियम 2023 प्रभावी हो गए हैं। इन नियमों के मुताबिक अब सभी ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के लिए तंबाकू के उपयोग के दुष्प्रभावों पर स्थिर संदेश और ऑडियो विजुअल अस्वीकरण प्रदर्शित करना अनिवार्य होगा। सीओटीपी अधिनियम 2023 सिगरेट और अन्य तंबाकू उत्पादों के विज्ञापन पर प्रतिबंध लगाता है। इसके अलावा ये कानून ऐसे उत्पादों के व्यापार और वाणिज्य, उत्पादन, आपूर्ति और वितरण के विनियमन का भी प्रावधान करता है।
और आइए बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थल के बारे में। सर्बिया, यहाँ की राजधानी बेलग्रेड है। यूरोपीय संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिनिधियों ने कोसोवो और सर्बिया से आग्रह किया है कि वे उनके बढ़ते तनाव को कम करने के लिए फिर से वार्ता आरंभ करें। आपको बता दें कि कोसोवो ने 2008 में सर्बिया से स्वतंत्रता की घोषणा कर दी थी, लेकिन सर्बिया ने इस कदम को मान्यता देने से इनकार कर दिया था। सर्बिया पश्चिम मध्य बाल्कन क्षेत्र में अवस्थित एक भू आबद्ध देश है। इसकी सीमाएं पश्चिम में बोस्निया और हर्जेगोविना और क्रोएशिया से तथा उत्तर में हंगरी से, पूर्व में रोमानिया और बुल्गारिया से, दक्षिण में उत्तर मैसेडोनिया से और दक्षिण पश्चिम में मॉन्टेनेग्रो से तथा दक्षिण में अल्बानिया से लगती हैं। इसका पश्चिमी सीमा क्षेत्र दीनारिक आल्प्स का और पूर्वी सीमा क्षेत्र कार्पेथियन और रोडोपे पर्वत तंत्र का हिस्सा है। सर्बिया की प्रमुख नदियां हैं डेन्यूब, टीसा और मोरवा और यहाँ का उच्चतम बिंदु है मिडजोर। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।